Amitabh Bachchan भारतीय सिनेमा के शहंशाह कहे जाते हैं और वो किसी पहचान के मोहताज नहीं हैं। सदी के महानायक की फ़ैन फॉलोइंग कितनी है, इसका अंदाज़ा हर रविवार उनके घर के बाहर उनके फैंस की लाइन को देखकर ही लगाया जा सकता है। हज़ारों लोग उनके दरवाजे पर लाइन लगाकर amitabh bachchan की झलक पाने का इंतज़ार करते हैं। उनके हिट फिल्मों की जब जब बात होती है, तब तब शोले, दीवार, डॉन जैसी फिल्मों का जिक्र ज़रूर होता है। लेकिन क्या आप जानते हैं जिन फिल्मों ने amitabh bachchan को स्टार बनाया, उन फिल्मों के लिए मेकर्स ने उन विलन को चुना था जो हीरो बन लोगों के दिलों में राज कर रहे थे। विनोद खन्ना और shatrughan sinha बॉलीवुड के ये दो लाजवाब एक्टर हैं जिन्होंने विलन बनकर एक्टिंग करियर की शुरुआत की। विनोद खन्ना के लिए तो कहा भी जाता था कि वो आने वाले समय में amitabh bachchan को कड़ी टक्कर देंगे। लेकिन क्या आप जानते हैं वो एक्टर कौन है जिनको 1975 की दो ब्लॉकबस्टर फिल्मों में मेकर्स कास्ट करना चाहते थे, लेकिन हीरो बनते ही उस स्टार ने दोनों फिल्मों के लिए मना कर दिया। तो चलिए हम बताते हैं आपको कि आखिर वो एक्टर कौन है। 1975 में फिल्म शोले में जय और बीरू की यारी के किस्से तो सभी को पता हैं। इस किरदार से amitabh bachchan लोगों के दिलों में उतर आए थे। इसी साल एक और फिल्म आई थी दीवार। इस फिल्म में एंग्री यंग मैन का किरदार निभाकर amitabh bachchan मशहूर हो गए थे। इन दोनों फिल्मों ने amitabh bachchan को सुपरस्टार बना दिया। लेकिन क्या आप जानते हैं इन दोनों फिल्मों के लिए अमिताभ मेकर्स की पहली पसंद नहीं थे। इन दोनों फिल्मों के लिए shatrughan sinha डायरेक्टर्स की पहली पसंद थे। दरअसल shatrughan sinha 1970 और 80s के दशक के वो सुपरस्टार थे जिनका इंडस्ट्री में बोलबाला था। shatrughan sinha 1970 और 80 के दशक के वो सुपरस्टार थे जिनका इंडस्ट्री में बोलबाला था और हर फिल्म मेकर उनके साथ काम करना चाहता था। shatrughan sinha ने खुद एक इंटरव्यू में इस बात का खुलासा किया कि दीवार और शोले का ऑफर उनके पास पहले आया था और इन दोनों फिल्मों का ऑफर ठुकराने का दुख उन्हें आज भी है। उन्होंने एक इंटरव्यू में बताया कि दीवार की स्क्रिप्ट उनके लिए लिखी गई थी। उस फिल्म की स्क्रिप्ट उनके पास आई और कम से कम छह महीने तक स्क्रिप्ट shatrughan sinha के पास रखी रही। उस फिल्म की स्क्रिप्ट उनके पास आई और कम से कम छह महीने तक स्क्रिप्ट shatrughan sinha के पास ही रखी रही, लेकिन बात ना बन पाने पर उन्होंने दीवार की स्क्रिप्ट लौटा दी। ऐसे ही शोले फिल्म भी उन्हें पहले ऑफर हुई। शोले में amitabh bachchan वाला किरदार उनके लिए बनाया गया था।
ऐसे ही शोले फ़िल्म भी उन्हें पहले ऑफ़र हुई। शोले में amitabh bachchan वाला किरदार उनके पास पहले आया था। रमेश सिप्पी ने खुद इस बात का ज़िक्र अपनी किताब में किया है। लेकिन दूसरी फ़िल्मों की शूटिंग में व्यस्त रहने की वजह से shatrughan sinha शोले फ़िल्म में भी काम नहीं कर पाए। shatrughan sinha ने बताया कि उन्हें खुशी है कि दोनों फ़िल्म उनके दोस्त amitabh bachchan को मिली। उन्होंने दोनों ही फ़िल्मों में बहुत अच्छा काम किया। हालाँकि shatrughan sinha को इस बात का मलाल भी है कि वो ये दोनों फ़िल्म नहीं कर पाए और यही वजह है कि shatrughan sinha ने ये दोनों फ़िल्में अभी तक नहीं देखी हैं।